हाय एवरीवन, स्वागत है फिर से। दोस्तों आज हम सॉल्यूशन करने वाले हैं कंबाइंड सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन 2023 जो आज आप लोगों ने दिया है। ऑलराइट दोस्तों, अगर आज का पेपर को मैं कंपेयर करूं एलडीसी एग्जाम का जो combined higher secondary level Apssb ने ही यही साल में कंडक्ट किया था, तो उस कंपेरिजन में ये कंबाइंड सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन 2023 जो नॉर्मल था उस हिसाब में एलडीसी का एग्जाम थोड़ा टफ था, लेकिन इस हिसाब से अगर देखा जाए तो कंबाइंड सेकेंडरी लेवल एग्जामिनेशन जो एलडीसी से थोड़ा सा नॉर्मल में था। ऑलराइट, तो आज का एग्जाम को मैं कहेगा आज का एग्जाम जो एवरेज वाला एग्जाम था, ऑलराइट, एवरेज वाला, ना ही ये ब-, अ, इजी था और ना ही टफ था। आज का एग्जाम एवरेज वाला था जो मैंने आपका पेपर को अभी चेक किया और I hope दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे से दिया होगा। तो चलिए दोस्तों आज हम फटाफट से सॉल्व करके देखते हैं उन एमसीक्यूज को, एग्जाम का जितने भी क्वेश्चंस को। ऑलराइट, सबसे पहले हम दोस्तों जीके को सॉल्व करेंगे, इसका बाद में इंग्लिश और मैथ्स को भी जल्दी से लेके आऊंगा। तो फटाफट से हम जी के पार्ट को सॉल्व करते हैं। आइए आप भी मेरे साथ सॉल्व कीजिए और देख लीजिएगा आप कितना सही कर पाया। और जो India first artificial intelligence school call as Santhigiri Vidya Bhavan is located at located in, दोस्तों ये लोकेटेड है केरला त्रिवनंतपुरम में, जो रामनाथ कोविंद ने इनोग्रेट किया गया था। 102 में जो नेक्स्ट क्वेश्चन में दिया है, what is the name of India's first permanent Antarctic permanent Antarctic research base, इसका नाम ग-, दक्षिण गंगोत्री है, ये इसका राइट आंसर है। और नेक्स्ट क्वेश्चन में which one of the following country is not a permanent member of United Nation. दोस्तों not a permanent member मतलब जो परमानेंट मेंबर नहीं है, तब तो परमानेंट मेंबर कौन कौन है? परमानेंट मेंबर होता है आपका चाइना आता है, ठीक है, चाइना आएगा, फिर आपका आएगा आपका फ्रांस आएगा, फ्रांस आने के बाद फिर आपका रसिया आता है, फिर यूके आएगा, तो यूएस आएगा। तो यहाँ पे देखिएगा ऑप्शन में कौन नहीं है, जापान नहीं है ना, तो परमानेंट नहीं है मतलब, ठीक है, is not a permanent member. Alright, तो इसका आंसर है D is the right option. अभी नेक्स्ट क्वेश्चन में देखता है दोस्तों, ये जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन रिलेटेड मैंने वीडियो बहुत बनाया और तो यहाँ से क्वेश्चन आया, ये भी मैं ऑलरेडी बना के दिया था। तो ये है आपका United Nation High Commissioner for Refugee, ठीक है, ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड है, ये है स्विट्जरलैंड जेनीवा। और जो 49 जी सेवन समिट है ना, जो मैंने ऑलरेडी इसका यूट्यूब वीडियो बनाया था दोस्तों, आप लोग देखा होगा, वो कहाँ में, वो था आपका जापान में हिरोशिमा में है, टोक्यो में नहीं है। ऑलराइट, ये हिरोशिमा जापान में। और इसका बाद यहाँ पर देख लीजिएगा, if a person is arrested, अगर पर्सन को अरेस्ट करता है, कोई इंसान को अरेस्ट करता है and detain in police custody में उसे डिटेन करता है, and he has to be produce before the nearest magistrate में प्रोड्यूस करना होता है within 24 hours. Alright, within 24 hours में उसे, अ, प्रोड्यूस करना पड़ता है। वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 22 में लिखा है। ऑलराइट दोस्तों, फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आता है यहाँ पर विच कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो रेस्ट्रिक्ट करता है कि जो Strength of council of minister है ना वो 15% से ज़्यादा नहीं होना है। तो ये दिया है आपका नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट में, ठीक है, नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट, ऑलराइट। तो ये इसका आंसर है, C is the right option, alright, <clears throat> C is the right option. Now आता है कंसीडर द फॉलोइंग, मतलब इसको पढ़ के आपको ये इसको कंसीडर करना है, ठीक है। तो 108 में दिया है जो consider the following statement about the jurisdiction of Supreme Court, जो सुप्रीम कोर्ट का जुरिस्डिक्शन है ना उसे कंसीडर करना है पढ़ के। पहले it settle the dispute, uh, dispute between union and state, union and state का जो डिस्प्यूट है उसे सेटल करता है, ये सही है। ये जो आपका ओरिजिनल जुरिडिक्शन में आता है सुप्रीम कोर्ट का, और ये भी बिटवीन द स्टेट, ये भी सही है, ये भी ओरिजिनल जुरिडिक्शन का है। और कोई 3 में दिया है it's issues the writs to protect fundamental rights of an individual. Yes, जो रिट इशू करता है ना, फंडामेंटल राइट इशू करता है आपका सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट दोनों ही इशू कर सकता है, ठीक है। तो ये भी आपका सही है। और जो it advises the president on the matter of the constitutional importance and law, ये भी सही है। इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। ऑलराइट दोस्तों, इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। अभी नेक्स्ट में हम देखते हैं, यस नेक्स्ट में आया है, यहाँ पर क्वेश्चन दिया है the this writs issue is issue, एक second, yes, this writ is issue when the court finds that a particular office holder is not doing legal duty. तो इसका आंसर होगा मंडमस, ठीक है, mandamus is the right option. और यहाँ पर दिया है फीफा वोमेन, ये भी मैं ऑलरेडी बनाया था। फीफा वोमेन जो वर्ल्ड कप फुटबॉल जीतने वाला वो है Spain is the right option. और यहाँ पर जो who among the following, uh, women became the first married women जो अरुणाचल का to win, uh, Mrs, uh, India 2017 and Mrs Planet World finalist from the state, वो था उसका Duyu Meena Mudung is the right answer. का ये है सेट दी है। तो 112 क्वेश्चन में यहाँ में दिया है who among the following was the last lieutenant governor. दोस्तों आपको पता है ना फर्स्ट लेफ्टिनेंट गवर्नर के ए ए राजा था, इसका बाद फिर आपका लेफ्टिनेंट गवर्नर आया दुबे आया, ठीक है। फिर इसका बाद जो लास्ट ये है ना, लास्ट है आपका Shiva Swarup is the right answer, option B इसका राइट है। शिवा स्वरूप जो last lieutenant governor of Arunachal Pradesh है, ये जानना है ना। ये नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों आप लोग शायद कंफ्यूज भी हुआ होगा, एडल्ट फ्रेंचाइज यहाँ पे दिया है। एक्चुअली एडल्ट फ्रेंचाइज मतलब क्या है, जो 18 ईयर्स से वोटिंग राइट होता है, तो वही 1977 इसका ऑप्शन सही है। जो अरुणाचल प्रदेश में पहला, अ, ये प्रा-, पार्लियामेंट्री इलेक्शन हुआ था वो 1977 इज द राइट ऑप्शन, ठीक है। तो अरुणाचल मैकेक इसे टाइप ऑफ, ये क्या टाइप है, क्या स्पेसीज है, इसका ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया था दोस्तों, आप लोग अच्छा क्या होगा। ये है क्या है, मंकी है, ठीक है। मंकी आप लोग शीला मैकेक का नाम सुना है, मैंने ऑलरेडी बनाया था, तो इसी को ही तो बोल रहा है, ठीक है। इसका ये क्या है, monkey is the right option. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा, Jaswant Garh is a memorial built in the memory of soldier who fought war in 1962 is the right answer, जो तवांग में है, ठीक है। यहाँ पर in which of the following state the Birangana दुर्गावती टाइगर रिजर्व कहाँ पर लोकेटेड है? ये आपका मध्य प्रदेश में है, is the right answer. Madhya Pradesh is the right answer, option B. और नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, यहाँ पर दिया है स्कोर्स, ठीक है। स्कोर्स क्या है? एक कंप्लेन रिड्रेसल सिस्टम है सेबी का, security exchange board of India. और जो नोबेल प्राइज पीस प्राइज मिला है 2023 का वो है Narges, Narges Mohammadi is the right option. और जो 2024 में जी ट्वेंटी समिट होने वाला है, इसका भी ऑलरेडी मैंने वीडियो बनाया था। जो इंडिया में प्रेसिडेंसी जी ट्वेंटी हुआ था वो उन्होंने सौंपा था ब्राजील को, ठीक है, रियो डे जेनेरियो ब्राजील में होगा अभी नेक्स्ट 2024 को जी ट्वेंटी समिट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, यहाँ पर जो कोविड नाइन्टीन जो इंडिया का फर्स्ट इंडिजिनस कोविड नाइन्टीन कोवैक्सीन को किसने डेवलप किया, वो है Bharat Biotech is the right option. इसका बाद यहाँ पर जो बुक्स का ऑथर का नाम ऑथर अमर्त्य सेन का दिया है, यहाँ पर कौन सा बुक्स जो अमर्त्य सेन का है, एक्चुअली ये ऑल ऑफ दिस सभी ने सभी जो बुक्स है ये अमर्त्य सेन का ही लिखा वाला है, तो इसका आंसर होगा all of is the right answer. और जो chemical name of vitamin B one क्या है, वो है thiamine is the right answer, thiamine, ठीक है, थियामिन या थायमिन, ठीक है, विटामिन बी का ऑप्शन सी। अब नेक्स्ट में 123 में आता है which one of the following disease is not cause by virus, ठीक है, वायरस से कौन सा डिजीज जो वायरस से कॉज नहीं होता है ये जानना है, ये वायरस से होता है, चिक-, पोलियो, चिकन पॉक्स भी वायरस, मील से भी वायरस, तो इसका आंसर है tuberculosis, D is the right option, tuberculosis होगा डी। ऑलराइट, अभी नेक्स्ट में है the range of audible frequency sound of a human ear, ठीक है, ये नॉर्मल क्वेश्चन है, ये सब तो आया होगा, ये आपका ए twenty two twenty thousand hertz, okay. इसका बाद जो हु हैज बीन 2023 में recipient of Norman E Borlaug award for field research and application, तो इसका आंसर क्या है, तो इसका आंसर आप लोग शायद सही क्या होगा, डॉक्टर स्वातिक नायक। ऑलराइट, फिर नेक्स्ट में हम देखते हैं यहाँ पर 126 में यहाँ पर total gold medal out of 107 medal में से 28 गोल्ड मेडल मिला था इंडिया और 38 सिल्वर और 41 ब्रॉन्ज मिला था, टोटल मिला के 107, ठीक है, ऑलराइट। तो इसका आंसर है ऑप्शन डी, टोटल 28 गोल्ड मेडल। और the birth place of Olympic game is, इसका होगा इसका Greece Athens is the right answer. और यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन में हम देखते हैं 128 में Which of the following heritage site is declared 42nd UNESCO World Heritage Site India recently? इसका आंसर है Hoysala Temple of Belur, Have, Halebidu, Somnathpur कहाँ पर है, ये है आपका कर्नाटका में है, ठीक है, तो इसका आंसर था डी।
A book a passage of India is written by, इसका आंसर है E M Forster is the right answer. इसका बाद जो नेशनल गैस लोकेटेड इन, ये कहाँ पर लोकेटेड है? ये लोकेटेड है दिल्ली में, New Delhi, option D is the right answer, ठीक है। जयपुर हाउस न्यू दिल्ली में है, ठीक है, तो ये इसका ऑप्शन है option number D, D is the right option. इसका नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिएगा, who among the following won the 2023 US Open tennis, इसका भी मैंने बहुत वीडियो बनाया था, शायद आप लोग सही किया होगा। इसका है नोवाक जोकोविक इज द राइट आंसर। इसका बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, साइंटिस्ट जिसने डिस्कवर किया था बैक्टीरियम कोज एंथ्रेक्स डिजीज, तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है रॉबर्ट कोच। उसका बाद यहाँ पर 123, 133 क्वेश्चन में दिया है द रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट, जो सीवी रमन का नाम से इंस्टीट्यूट है, तो वो कहाँ पर है? वो है आपका Bangalore is the right answer. और एक्सरे को किसने डिस्कवर्ड किया? ये है आपका डब्ल्यू सी रोएंटगेन, ठीक है, W C Roentgen is the right answer. और यहाँ पर जो रिसेंटली इसका मैंने वीडियो भी बनाया था, India launch the first regional train service called Rapid X, ठीक है। अब यहाँ पर 1972 में जो देन प्राइम मिनिस्टर था इनोग्रेट किया था अरुणाचल प्रदेश को एज ए यूनियन टेरिटरी, वो था आपका Indira Gandhi is the right answer. Which among the following is the highest peak of Arunachal Pradesh, वो है माउंट कांगटे, ठीक है, Kangto, Mount Kangte, D is the right answer. Next question में यहाँ पर दिया है this is the former chief minister, जो अरुणाचल प्रदेश का ऑलरेडी चीफ मिनिस्टर भी रह चुका है और लेफ्टिनेंट गवर्नर भी पुडुचेरी का रह चुका है, तो इसका आंसर है मुकुट मिटी। और जो echo of Arunachal Pradesh newspaper जो मैंने जो रिसेंटली वीडियो डाला था इसका बारे में मैंने बताया था 1988, alright is the right answer, ठीक है, echo of Arunachal Pradesh. And the famous song Bhupen Hazarika वो है मेरा धर्म मेरा माँ, ठीक है, मेरा धर्म मेरी माँ, ठीक है, अरुणाचल प्रदेश का फर्स्ट, अ, फीचर फिल्म है हिंदी लैंग्वेज में, ठीक है, ऑलराइट। और जो अरुणाचल प्रदेश का फर्स्ट लोकल लैंग्वेज में वो है, वो है आपका सोनम, ऑलराइट, ठीक है। तो ये है आपका मेरी धर्म मेरी माँ, ऑप्शन नंबर बी। और डॉक्ट्रिन्स ऑफ लेफ्ट जो डलहौसी का जो पॉलिसी है इस कंडीशन में यहाँ पर इसका आंसर है all of this is the right option. अब नेक्स्ट में हम आते हैं, नेक्स्ट में है who has been called as the grand old man, ये तो सभी जानते हैं Dadabhai Naoroji is the right answer. Delhi दरबार का बारे में, ऑलराइट, जो दिल्ली दरबार का बारे में इसका आंसर है 1 and 3 is the right answer, 1 and 3, ठीक है, ये गलत है ऑप्शन 1 और 3 ये सही है, तो इसका आंसर होगा C is the right option. फिर नेक्स्ट में 144 में the system of proportional representation is use in the election, president का में भी यूज करता है और राज्यसभा को भी यूज करता है, both A and B is the right option. यहाँ पर स्पीकर नहीं होगा, ठीक है, स्पीकर गलत होगा, तो इसका आंसर है आज का D option is the right answer, D is the right answer, all right.
फिर नेक्स्ट में हम क्या है वाइस प्रेसिडेंट का आपको दिया है स्टेटमेंट, इसका कंसीडर करना है। कैसे देखता है यहाँ पर, he is elected by the electoral college consisting, ये भी आपका सही है। He is elected for the term of 5 years के लिए, ये भी सही है। और ये ही act as a ex, ex officio of chairman of Rajya Sabha, ये भी सही है। तो इसका आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। और the highest peak in the peninsular plateau, ये होगा Anamudi is the right answer. All right, Anamudi होगा। Where the Sutlej river originated from, इसका आंसर है option number C Rakshastal is the right answer. Lakshadweep, Minicoy और Amindivi and Amindivi island are name as Lakshadweep in कब, ये है 1973 is the right answer. And as a as on October 2023 RBI kept the repo rate at 6.5%। और जो जीके का लास्ट क्वेश्चन है, जो फर्स्ट प्रोडक्ट्स जो जीआई टैग मिला था, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला था, वो है दार्जिलिंग टी। तो ये रहा जीके का पार्ट जो अभी हमने सॉल्यूशन किया है। अब हम मैथ्स और इंग्लिश को भी सॉल्यूशन करेंगे, आप वेट कीजिएगा। और दोस्तों अगर आप ऐसे ही इंटरव्यू के लिए, कॉम्पिटिटिव के लिए प्रिपरेशन करना चाहता है तो मेरे साथ बने रहिएगा मेरे चैनल में। और भी इंटरव्यू आने वाला है, रिक्रूटमेंट आने वाला है, तो आ, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर सकता है, मेरा चैनल में बने रह सकते। पसंद आए तो एक लाइक they सकता है। तब तक के लिए bye bye, take care and study well.